वेलो दोस्तों, वेलकम टो ओफिशियल यूट्यूब चैनल एकजाम कॉंसर्ट पे, दोस्तों आज हम जिस राइटर की बायोग्राफी ले क्या है, वह राइटर नो डाउट ट्रोमांटिक एज के बहुत थी पाउनियर साबित हुए है, पीवी सैली, जिनका फूल नेम पर सी बायसे सैली है, इन्होंने अपने 29 साल के केरियर में ऐसे इंग्लिस लिटिशक शेत में ऐसे योगदान जी है, जिससे आज भी पढ़ा जा सकता है, आईए दोस्तों आज इनकी बायोग्राफी बात करें, इसके इंपोर्टेंट वर्क पर बात करें, इनकी कमप्लिच पीजीटी पीजीटी ऑन बीजस के बीजस उसमें इनसे रिलेटेट पूछे ही जाते हैं, और इनहीं को लेकर आएँ डिसकर्स करेंगे, पीबी सैली जो थे पारसी बैसी सैली, चार अगस्थ को जन्म लेते हैं 1792 में, और इनकी जीवन लाइफ खत्म होती है 8 जुलाई, 1872 यानि यह अपने 29 साल के life spend को कैसे spend करते हैं, इनके life में क्या घटना important होती है, इसी सब चीजों पर बात करेंगे, ठीक, P.B. Sally born in Sussex in the wealthy landowing family और यह जो P.B. Sally थे, Sussex में जन मिलिये से 1792 में, एक wealthy landowing family में, और यह एक 39 MP थे, यह भी कोशन पूछा जाता है, और यह eldest of the six children, और सब सबसे इल्डेट से अपने 6 बच्चों में, इनके पिता, माँ जो भी थे 6 बच्चों में सबसे इल्डेट से, attend to Eaton College में उन्होंने परारेंबिक जो चीजें education उन्होंने लिए, उसके बाद इन्हें Mad Sally वहीं से कहा जाने लगा, इन्हें पागल Sally, पागल Sally इसलिए क्योंके लंबे बाल रखे थे, काफी लंबे बालों को थे, और इसके वज़े से ने Mad Sally भी कहते थे, पीवी Sally को, by his classmate, और इनके Mad Sally नाम दिया गया था, उनके classmate के ही द्वारा दिया गया था, अब देखिए कि important गटना इनके life में होती है, उस वह important गटना क्या होती है, Oxford University में जब व दोनों दोस्तों ने एक 1811 में एक pamphlet निकालते हैं, publish, publish करते हैं, circulating करते हैं, the necessity of atheism, जो necessity of atheism है, इन्होंने pamphlet religion को लेकि इन्होंने कुछ ऐसे controversial कर दिये थे, जिसको लेकि इन्होंने वहां से college से निकाल दिया जाता है, necessity of atheism, इसको याद कर लिजे, काफी बार exam में पूछ जा चुका है, 1811 में इसको publish कराते हैं, और circulate अपने में ही जैसे pamphlet को इन्होंने चापते हैं, और अपने कुछ दोस्तों में या college के दिवारों के चिपकाते हैं, जिसके बाद इन्हें क्या किया जाता है, अब देखिए, अब इसके बाद क्या होता है, उनकी life जब college से नि लोब कर दाते हैं, भाग जाते हैं, और वहाँ, 1811 में है, Harriet Westbrook के साथ भागने के बाद, 1812 में जाते हैं, Ireland में, और वहाँ पे क्या करते हैं, Justice of War, वहाँ पे Catholic Church में अपना एक रूप से वहाँ पे रग रूप जाते हैं अपने जीओने आपन करने के लिए, अब देखिए, आगे उन्होंने क्या किया है, कि Rights Queen Mob, वह आगे चलके हुआ Queen Mob को लिखते हैं, मिर्स William Godwin, और William Godwin से आगे चलके हुआ मिलते हैं, और William Godwin से मिल रहता है, उससे एक बच्ची रहती है, और उनकी वाइफ प्रेग्नेंट रहती है, उसी दवरान हुआ क्या करते हैं, 18-14 में, जब William Godwin से मिलते हैं, Queen Mob लेके वहाँ लिखते हैं, और उसी दवरान हुआ उनकी बहन से उनको First Love Attain हो जाता है, जिसका नाम Mary Godwin हो जाता है, और लेश्टर, 18-16 में जाते हैं, जिनेवा सरकिल वुईत बैरंड वहाँ पे मिलते हैं, बैरं से, अब देखिए, अब प्रमेथियस अनबाउंड की वहाँ शुरुवात हो जाती है, जो प्रमेथियस अनबाउंड उनका काफी important work है, वहाँ पे शुरू कर देते हैं, और उनकी पहली वाइब रहती है, हैरियेट, वहाँ अपने डूप के क्या करती है, सुसाइट कर लेती है, इस चीजों को देखिए, काफी लाइब को उतार चड़ाओ से, परसान होगे कि भाई, इनके ओ चीजे हैं, अब इसमें देखिए, हैरियेट यहाँ सुसाइट कर लेती है, अ वहाँ के जो very teacher रहते हैं, और वहाँ पर उनकी दोष्टी लेहंड से होती है, और वह आगे चल के John Kit, 00 प्रॉब को आप लोग तो जानते हैं कि वहीं पे चलके जॉन किट्स से उनकी पीवी सहली की मुलाकात होती है अब पीवी सहली की अर्लियर लाइप की बात करें तो अर्लियर लाइप में वह बहुत सीधे साधे जेंटेलमेन की तरह रहते थे और उसको उनको कोई भी ज्याद गायब ही रहते थे और उसको बाद यह चीजे तो मैंने आपको पंप्लेट की बताई दिती गोड़ बुटट आउट फॉर्म दपंप्लेट ही रोड़ काल नेशिशिटी ऑफ एथीजम और जो पंप्लेट छापे थे नेशिटी ऑफ एथीजम उसकी वज़ा से उनको दे एट ऑफ नाइटी नाइटी की एज में वह अपनी साधी करते हैं फ्यू मन्त आप्टर गेटिंग बुटट आउट ऑफ कॉलेज मतलब जब कॉलेज से निकालने के कुछी दिन बाद वह क्या करते हैं साधी कर लेते हैं ठीक इनकी पहली जो हैरियेट रहती है वाइफ करते हैं ठीक अब इनकी देखी आगे देखी हिच्वाइस और ब्राइडवाद इस्टि यर्स ओल्ड स्कूल गर्ड और वह 16 साल की लड़की से जो स्कूल गर्ड राती है जिनका नाम हैरियेट वेश्ट बूक रहता है इनकी पहली वाइफ है कभी कभी एक्जाम में पूछ जाता है तो यह फर्ष्ट वाइफ इनकी है अप लोग इसको ध्यान दिजेगा फ़र्ष्ट वाइफ है तो आप इसको देख सकते हैं कि फर्ष्ट बूट कर सकते हैं कि फ्रिय Index 5 Review साथी हुए रहती है बात मैं हुआ जाके दूसरी साथी भी करते हैं always a believer free love वो और कैसे विस्वास करते थी कि वो free love के बारे में Harriet Brooke विस्वास करते थी कि लब के लिए कोई गुलामी ने free रहना चाहिए he invited his friend Thomas Jefferson Hug और Thomas Jefferson को invite करते हैं to join them कि आके हमें join करें Harriet was not amused Sally got turned off by her conventional view of marriage और Sally का जो है conventional view of marriage में turn हो जाता है उनके तरफ और relationship continue three years into his marriage और उनके साधी से तीन साल तक उनका relationship चलता है he left his wife and child to study and travel वो अपनी wife को और बच्चे को छोड़के चले जाते हैं पढ़ने के लिए और travel करने के लिए अपनी life में देखिए यहां तक हो जाता है फिर फाइनली वो मीट किसे करते हैं he meet and fall in love Mary Williston Craft Godwin and Mary Godwin से वहाँ पे मिलते हैं ठीक the daughter of intellectual William Godwin और जो daughter रहते हैं William Godwin के उनकी daughter रहते हैं उनकी लड़की Mary Godwin से मिलते हैं उनको प्यार हो जाता है and the original feminist और हुआ original feminist थे Mary Holliston Craft के जो original feminist थे उनसे वो मिलते हैं Sally Abundant Harriet और Harriet को अत्याग देते हैं and took off to continue with Mary Mary अब क्या करते हैं Harriet को अत्याग के अपने जीवन किसके साथ continue करते हैं Mary Godwin के साथ and her except sister Claire Claremont both of whom it is not wear more into his free love policy than his wife देखिए यहीं भी free love की यह बात करते हैं Mary Godwin ठेक यहाँ पर इसको देख लीजेगा Sally के जो important work होते हैं जो 1816 से 17 के बीच में नहीं लिखा था और 1816 और 1817 1818 तक लिखे गए थे यह सारे वर्क और उसी के बीच में कुछ important work थे इनकी life कैसे ऑक्सवोर्ड में पड़े वहां से क्यों निकाले जाते हैं नेसे सिजम इनकी important घटनाय लाइफ में क्या होती हैं इसके बाद इसके बाद आगे चलके मेरी गडवेंस मिलते हैं यह चीजे देखने के बाद कुछ इंसके important work रहते हैं अब इंपोर्टेंट वर्क में अगर हम बात करें तो हैमें आप हैमें टू intellectual beauty इनकी काफी अच्छी है उसके बाद दूसरे बात करें मॉन्ट ब्लैक इनकी काफी famous वर्क आगे आती है अठारा सुनिस में लिखते हैं complete complete लिखते हुए लिखते हैं Prometheus Unbound जो इनकी काफी famous एक वर्क है Prometheus Unbound इनको लेके काफी glory प्राप्ट कर चुके थे उस समय पोईटिक के फिल्ड में और इनका एक जो ड्रामा रहता है sensee एक जाम में पूछा भी जाता है जो इनका एक sensee play है इसको लेके प्ले की पीबी सैलीन कौंसा play लिखा हुआ है यह sensee है जो इनको ने play लिखे हैं और इसके अलावा दब मास्क ओप एनार्की ठीक जो मास्क नंहार हुआ था उसको लेके इन्होंने the mask of anarchie को लिखा हुआ था और छटे नमर पर बात करें फिलोस्पिकल भ्यू रिफॉर्म को बात करते हैं फिलोस्पिकल भ्यू आफ रिफॉर्म किस पोएम के जो सबको बेरी नोन पोएम रहती है वेल नोन पोएम रहती है जिसको आप ने पढ़ा योगत the ode to the west wind इनकी काफी famous पोएम है ठीक यह ode रहती है वेस्ट विंड के माध्यम से इन्होंन फिलोस्पिकल भ्यू आफ एस्पेक्ट की बात करते हैं उनकी व्यू क्या रहती है वेस्ट विंड को काफी इससे related question इसमें पूछे जाते है वोड वेस्ट विंड इसके अलाव इन्हों जोन किट्स की मिर्तू पे एक LG लिखते हैं अडॉंसिस अडॉंसिस काफी famous LG रहती है इनका work है इसको आप लोग जरूर एक बार देखिएगा अडॉंसिस और इस पर मैं वीडियो भी बना दूँगा अगर कॉमेंट वक्स में कॉमेंट करिए अडॉं होती है अगर दसमें नमर बात करें तो काफी important work है इनका the term of life जो 822 में होता है इसके बाद ही यह डॉन एट सी इटलीव की जब यात्रा करते जाते हैं 29 साल के एज में देखिए अब यह वीडियो आपको कैसे लगी अगर इंट्रेस्टिक लगी तो इस राइटर की बायोग्राफी पर हमारी और भी सीरी जाने वाली है जिससे आप हमारे चैनल से जूट सकते हैं ओके ठाइंक्यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में